हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे mungfali ki unnat kheti। आपको किस प्रकार peanuts farming करना चाहिए, कौन सी वैरायटी को लगाएं, कौन सी बीमारी आती है यदि हम सकिंग पेस्ट, रस चूसक कीट की बात करें, फंगस की बात करें या फिर बढ़वार की समस्या है, पीलापन की समस्या है, पत्तों पर फंगस लीफ स्पॉट है, कई प्रकार की जो समस्याएं आती हैं उन सभी बीमारियों का एक पैकेज, बढ़िया सा स्प्रे शेड्यूल, खाद का शेड्यूल और साथ ही बीज उपचार कौन सी फंगिसाइड से करना चाहिए ताकि आगे चल के थोड़ा फोटो जूम करें, यह जो समस्या है ना, गलन की समस्या ना आए, हमारी उपज बढ़िया निकले और टॉप क्वालिटी की पैदावार हो। तो कितनी दूरी पर बुआई करनी चाहिए, किससे सीड्स ट्रीटमेंट करनी चाहिए, एक एकड़ में कितनी बुआई करनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी के लिए इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिव कुमार और आप देख रहे हैं the advance agriculture YouTube channel. चलिए शुरू करते हैं। टाइमिंग यानी समय। मूंगफली एक ऐसी फसल है, तीनों सीजन पर रबी, खरीफ और जायद पर खेती की जाती है। खरीफ सीजन पर सबसे ज़्यादा खेती की जाती है जो कि जून जुलाई पर बुआई की जाती है। जायद के लिए मार्च से अप्रैल का जो समय रहता, मार्च महीना, मार्च अप्रैल का जो समय रहता वो काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहता है जायद के समय। इसके अलावा रबी सीजन पर भी बुआई की जा सकती है, लेकिन जहां पर नॉर्मल सर्दी हो और ज़्यादा ठंडी ना पड़ती हो, 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे का जो टेम्परेचर है ना वो ज़्यादा नीचे ना जाता हो, तो आप अक्टूबर से नवंबर महीने पर यानी रबी सीजन पर भी खेती कर सकते हैं। लेकिन रबी सीजन पर वही किसान खेती करें जहां पर सर्दियां नॉर्मल होती हों। बाकी खरीफ सीजन और जायद पर सबसे ज़्यादा खेती की जाती है। वैरायटी की बात करते हैं दोस्तों, जो कि अच्छी किस्में हैं, बहुत अच्छा उत्पादन देती हैं। तो पहले पायदान पर जो हमने वैरायटी रखी है kadari lapakshi 1812 जो वैरायटी आती है, ये भी काफ़ी लाजवाब वैरायटी है और लगभग सभी स्थानों पर बड़ी मात्रा पर kadari lapakshi 1812 variety को लगाया जाता है। चाइना पीनट्स, यह जो चाइना पीनट्स वैरायटी आती है यह भी काफ़ी क्षेत्रों पर बड़ी रकबे पर लगाई जाती है। जलगांव वैरायटी, यह महाराष्ट्र पर काफ़ी ज़्यादा फेमस है और जलगांव वैरायटी की भी उपज क्षमता काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा टी जी सैंतीस ए वैरायटी, यह भी काफ़ी अच्छी अच्छी किस्मों को टक्कर देती है। जी जे जी दस जो वैरायटी आती है ये भी काफ़ी लाजवाब है। जी ट्वेंटी जो वैरायटी आती है इसको भी आप लगा सकते हैं। इसके अलावा कुछ प्राइवेट कंपनी भी बेस्ट वैरायटी मार्केट में ला रखी हैं, जैसे अंकुर की टेक 24 के नाम से वैरायटी आती है, यह किस्म लगभग 105 दिन के आसपास का समय लेती है। स्वराज की स्वराज इक्यावन जो वैरायटी आती है इसको भी लगा सकते हैं, 100 दिन में लगभग तैयार हो जाती है। बॉम्बे सुपर की कस्तूरी 9 जो वैरायटी आती है यह पंचानवे दिन के आसपास का समय लेती है।
वेस्टर्न की आती है किंग क्रांति के नाम से, यह 110 दिन के आसपास समय लेती है। और गोल्डन किंग्स की जो टी जी सैंतीस ए, यह मध्यम अवधि वाली वैरायटी है, इनको आप लगा सकते हैं। लेकिन हमने जो ऊपर बात करी थी ना रिसर्च वैरायटी की, कि आप कादरी लपाक्षी को लगा सकते हैं, जलगांव वैरायटी है, तो वह जो वैरायटी है जैसे टी जी सैंतीस ए, इन किस्मों पर भी आप जा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब वैरायटी है। एक एकड़ में आपको 35 किलोग्राम से लेकर के 40 किलोग्राम सीड्स की बुआई करनी चाहिए। जब भी आप खेत की तैयारी कर रहे हैं, यह सुनिश्चित कर लीजिए कि जो मिट्टी है उसकी पीएच वैल्यू 8 से ऊपर बिल्कुल भी ना हो। यदि 8 से ऊपर है और पता कैसे चलेगी, आप घर में भी टेस्ट कर सकते हैं, मृदा परीक्षण कर सकते हैं, आसानी से अलग-अलग पैरामीटर, अलग-अलग मीटर उपलब्ध हैं। इसके अलावा आप लैब में सॉइल टेस्ट भी करा सकते हैं। जो नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालय वहाँ से आप संपर्क करके एकदम कम पैसे पर या फिर सस्ते पर मिट्टी की जांच करा सकते हैं, ताकि आपको पता चल सके कि कौन से पोषक तत्वों की कितनी कमी है, मिट्टी की पीएच कैसी है। तो यह चीज़ आप करा लीजिए। बाकी यदि मिट्टी की पीएच वैल्यू, जैसे पंजाब हरियाणा की जो सॉइल है, भूमि है, वहाँ तो आपको पता है कि पीएच वैल्यू बढ़ी हुई है, 8 से भी ऊपर की है, तो वहाँ पर यूरिया उतना अच्छा काम नहीं करती है या फिर बहुत ही कम काम करती है। तो इसीलिए यदि आपको लग रहा है कि हमारी जो मिट्टी की पीएच वैल्यू है वो अधिक एल्कलाइन है, तो ऐसी कंडीशन पर 50 किलोग्राम जिप्सम का प्रयोग जरूर कर लेना। इससे मिट्टी का पीएच बैलेंस होता है, मिट्टी उपजाऊ बनती है। और बाकी तो आपको पता ही है कि हरी घास की बुआई करने पर, जैसे ढैंचा की बुआई करने से, फिर हम बाद में यदि ढैंचा यानी हरी खाद को भी हम कंपोस्ट यानी मिट्टी मिला देते हैं तो अभी कार्बन की मात्रा बढ़ जाती है। तो मिट्टी अच्छी रहना चाहिए, उपजाऊ भूमि रहनी चाहिए। बाकी यह एक ऐसी फसल है जो कि आप हल्की से हल्की भूमि यानी दोमट भूमि है, पीली सॉइल है, रेड सॉइल है, रेड हल्की सॉइल है, पीली हल्की सॉइल है, या फिर आपकी रेतीली बालू मिट्टी पर भी बड़े ही अच्छे तरीके से और बढ़िया उत्पादन निकलता है हल्की भूमि पर। आप हल्की भूमि पर जा सकते हैं, लेकिन उत्तम जल निकास का प्रबंध होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उत्तम जल निकास का प्रबंध होना चाहिए, खेत के चारों साइड साफ सफाई और मिट्टी अच्छी भुरभुरी होना चाहिए। जब भी हम बुआई करेंगे तो अंकुरण अच्छे से हो जाए। आपने खेत की तैयारी कर ली, खेत की तैयारी के बाद जो बेसल डोज है कि हम बुआई तो कर रहे हैं, लेकिन कौन-कौन सी खादों का प्रयोग करना चाहिए ताकि जो हमारा प्राइमरी न्यूट्रिएंट है वो बहुत अच्छा हो, अच्छी बढ़वार हो, फसल हरी भरी रहे और पैदावार अच्छी निकले, ज़्यादा लागत भी ना लगे। तो 50 किलोग्राम आपको डीएपी खाद लेना है, 50 किलोग्राम एसएसपी यानी 50-50 डीएपी और एसएसपी का प्रयोग कर लीजिए। और 2 ट्रॉली गोबर की खाद यदि उपलब्ध है तो बहुत अच्छी बात है। और गोबर की खाद नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम इन तत्वों की पूर्ति बहुत ही बढ़िया तरीके से करती है। यदि आप गोबर की खाद का प्रयोग करेंगे तो फसल में एक अलग चाल चमक देखने के लिए मिलेगी। तो जब आप खेत की तैयारी कर रहे हैं, बुआई कर रहे हैं, तो उस समय डीएपी, एसएसपी और गोबर की खाद का प्रयोग कर लीजिए। और कहीं-कहीं पर देखते हैं कि वाइट ग्रब है, दीमक की समस्या है या फिर जड़ों में नुकसान पहुंचाने वाले कुछ हार्मफुल कीटों का प्रकोप देखने के लिए मिलता है, तो इसके लिए तीन किलोग्राम से लेकर के पाँच किलोग्राम दानेदार इंसेक्टिसाइड, रीजेंट है, रीजेंट अल्ट्रा है, कार्बोफ्यूरान है, बर्टाको है, तो अलग-अलग कंपनी के दानेदार कीटनाशक आते हैं। तीन किलोग्राम से लेकर के पाँच किलोग्राम एक एकड़ में प्रयोग कर लेना, इससे आपको फ़ायदा ही देखने के लिए मिलता है। और यदि हम डिस्टेंस की बात करें कि कितनी डिस्टेंस पर, कितनी दूरी पर हमको बुआई करनी चाहिए, तो लाइन से लाइन की दूरी 18 इंच रखिए और पौधे से पौधे की दूरी तीन से लेकर के ढाई से तीन इंच का डिस्टेंस आपको रखना चाहिए। एवं गहराई की बात करें तो डेढ़ से दो इंच गहराई पर आपको बुआई करनी चाहिए। अब आप जब बुआई कर रहे हैं तो इस चीज़ को कंफर्म कर लीजिए कि आपके इलाकों पर कहीं ज़्यादा फंगस की समस्या तो नहीं रहती है, गलन की समस्या तो नहीं रहती है। यदि गलन की समस्या है तो इसके लिए बीज उपचार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बीज उपचार को आप बिल्कुल भी हल्के में ना लें, सीड्स ट्रीटमेंट अवश्य करें। इसके लिए यह जो आप अलग-अलग देख रहे हैं ना, सिजेंटा कंपनी की, यूपीएल कंपनी की, बासप कंपनी की, बायर कंपनी की जो चार दवाइयाँ देख रहे हैं, इनमें से किसी भी एक दवाई से, किसी भी एक प्रोडक्ट से बीज उपचार करें। एक किलोग्राम बीजों को दो से तीन एम एल की दर से बीजों को उपचार आप कर सकते हैं। क्वांटिटी आप देख सकते हैं। तो बीज उपचार जरूर कर लीजिए। मान लो आप एक एकड़ में पैंतीस चालीस किलोग्राम बुआई कर रहे हैं तो ज़्यादा खर्च नहीं आता है, लेकिन उसका रिजल्ट हमको आगे चल के बहुत अच्छा देखने के लिए मिलता है। नंबर एक, अंकुरण बहुत अच्छा होता है। अंकुरण जर्मिनेशन में कटौती नहीं होती है। जब पौधा अंकुरण होता है तो उस समय फंगस लगता है, फंगस की शिकायत खत्म हो जाती है और पौधे की चारों साइड, या फिर हम यूँ कहें कि जो सीड्स जर्मिनेशन हो रहा है उसके चारों साइड एक प्रकार से सुरक्षा कवच बन जाता है, जो कि हमारी फसल को फंगस से, सड़न गलन से प्रोटेक्ट करता है। तो बीज उपचार आपको ज़रूर करना चाहिए और यूपीएल की साफ या फिर बाविस्टिन, थायरम, इनको छोड़ दीजिए। अब यह उतना काम नहीं करती हैं। अब थोड़ा नए ज़माने के फंगिसाइड का इस्तेमाल करें, नए ज़माने के बीज उपचार सीड्स ट्रीटमेंट प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें ताकि आपको रिजल्ट भी अच्छा मिले। बीज उपचार आपने कर लिया, बीज उपचार करने के बाद कम से कम छाव में 40 मिनट के आसपास आपको सुखाना चाहिए। सुखा लिया, फिर उसके बाद आप एक काम करें कि बुआई कर दें। और ऐसा नहीं कि आपने आज बीज उपचार कर लिया फिर एक हफ्ते बाद हम बुआई कर रहे हैं, ऐसा नहीं। जिस दिन आप बीज उपचार कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे दिन तक आप बुआई कर सकते हैं। इस प्रकार आप बीजों को उपचार करें, सीड्स ट्रीटमेंट करें। खरपतवार की रोकथाम, वीड कंट्रोल। तो ज़्यादातर जैसे हमारे मध्य प्रदेश पर डोरा और कुल्पा से ही हम खरपतवार को बाहर करते हैं और वह सस्ता भी है, अच्छा भी है और टिकाऊ भी है, मिट्टी बंजर भी नहीं होती है और तो और हमारी फसल को कोई झटका नहीं आता है। तो ट्रैक्टर हो गए, बैल की मदद से, छोटे ट्रैक्टर की मदद से आप डोरा कुल्पा चलाएं और साफ सफाई अच्छी रखें। या फिर खरपतवार नाशक यदि आप स्प्रे करना चाहते हैं, लगातार बरसात हो रही है या फिर आपके पास डोरा कुल्पा उपलब्ध नहीं है, तो फिर रासायनिक के लिए आप बुआई के तुरंत बाद पेंडीमेथालिन 30% ईसी जो प्री इमरजेंट हार्बिसाइड आती है, 600 से 800 एम एल 200 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर सकते हैं। कब? जैसे ही आपने बुआई करी है उसके तुरंत बाद यदि आप स्प्रे कर देते हैं तो अंकुरण का जमाव नहीं होगा। तो इस प्रकार भी आप प्री इमरजेंट हार्बिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं और आप चाहें तो पोस्ट इमरजेंट हार्बिसाइड का भी स्प्रे कर सकते हैं। जब हमारी फसल 25 से 30 दिन के आसपास की हो जाती है बुआई से, तो फिर आप एक काम कर सकते हैं कि खरपतवार 3-4 पत्ती के दिख रहे हैं, तो यह जो आप साल्ट देख रहे हैं ना, यह साल्ट अदामा की साकेत पर आपको मिल जाता है या फिर बहुत सारी कंपनी देती हैं। 800 एम एल 200 लीटर पानी घोल करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं। यदि आप डिटेल से पूछेंगे कि आप एक ऐसी वीडियो तैयार करके बना करके अपलोड कीजिए जहां पर प्रॉपर हमारी मूंगफली की जो खेती है ना, इस पर चौड़ी पत्ती, सकड़ी पत्ती के जो खरपतवार होते हैं, जिद्दी खरपतवार, मोथा खरपतवार है, इन सभी को कंट्रोल करने के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाकर अपलोड करिए, तो फिर हम अपलोड कर देंगे। अभी ये समझ लीजिए अदामा की साकेत से भी आप खरपतवार को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन स्प्रे करने से पहले मिट्टी पर नमी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नमी होगी, स्प्रे कर दीजिए, रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं स्प्रे शेड्यूल। मूंगफली की क्रॉप पर rust, leaf spot, anthracnose, powdery mildew, root rot की समस्या देखने के लिए मिलती है। इसके अलावा कुछ इल्ली का प्रकोप हमको देखने के लिए मिलता है, खासकर सेमी लूपर इल्ली है, बॉल वर्म है और कुछ और छोटी बड़ी इल्लियों का प्रकोप देखने के लिए मिलता है। वहीं वाइट फ्लाई यानी सफ़ेद मक्खी, एफिड जैसिड्स की समस्या देखने के लिए मिलती है। तो लिस्ट तो आप देख ही सकते हैं, यह कीट हमारी फसल पर ऑन सीजन ऑफ सीजन पर प्रकोप देखने के लिए मिल जाता है। यदि प्रकोप होता है तो ऐसी कंडीशन पर कंट्रोल करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो बीमारी लगातार बढ़ने वाली है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं स्प्रे शेड्यूल, जो कि न केवल कीट फंगस को कंट्रोल करेगी बल्कि जो बैक्टीरियल डिजीज़ होते हैं उनको कंट्रोल करेगी, मोज़ेक वायरस आप कह लें या फिर दोस्तों जो तमाम प्रकार की बीमारी है उनको दबाएगा, कंट्रोल करेगा और हमारी उपज को एनहेंस करेगा, हमारी फसल को सेहतमंद, स्वस्थ, बढ़वार, हरी भरी, हरियाली, चमक, क्वालिटी बढ़ाने वाली है। तो फर्स्ट स्प्रे जब हमारी फसल बुआई से 25 दिन के आसपास की हो जाती है तो इस समय से हमको स्प्रे शेड्यूल स्टार्ट कर देने चाहिए। फर्स्ट स्प्रे में आप इमिडाक्लोप्रिड और बीटा साइफ्लोथ्रीन का जो कॉम्बिनेशन आता है, जैसे बायर कंपनी की सोलेमोन इंसेक्टिसाइड 150 एम एल, बायोबीटा लिक्विड 300 एम एल, एम पैंतालीस मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट जो फंगिसाइड आती है 400 ग्राम, 150 लीटर पानी घोल करके एक एकड़ में स्प्रे करें। और जब भी आप स्प्रे कर रहे हैं, बरसात हो या फिर ना हो, प्रॉपर सिलिकॉन चिप को स्प्रेडर स्टिकर मिलाकर ही स्प्रे करें। अब 25 दिन की फसल है और फसल काफ़ी छोटी है, तो बायर कंपनी की सोलेमन इंसेक्टिसाइड को 150 एम एल की जगह आप 100 एम एल भी स्प्रे करेंगे तो भी आपको अच्छे रिजल्ट ही देखने के लिए मिलेंगे। पानी की मात्रा 150 लीटर से कम मत रखना, 200 लीटर तक चले जाना कोई दिक्कत नहीं है। पानी की मात्रा कम करोगे तो रिजल्ट कम हो जाएंगे। पानी की मात्रा 150 लीटर से कम ना रखें एक एकड़ में। सेकंड जो स्प्रे है, 50 से 55 दिन की जब हमारी फसल होती है तो थायोफेनेट मिथाइल इस समय बहुत अच्छा काम करती है। जो 70% वाली थायोफेनेट मिथाइल आती है 400 ग्राम। लांसर गोल्ड में एसीफेट और इमिडाक्लोप्रिड का कॉम्बिनेशन है 400 ग्राम और एन पी के उन्नीस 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 बारह इकसठ जीरो या फिर जीरो बावन चौंतीस, इन तीनों में से किसी एक को आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि 50 दिन के आसपास की फसल है, फ्लावरिंग स्टेज पर है, तो उन्नीस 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 की बजाय आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। इन तीनों को प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए। थर्ड स्प्रे हमारी मूंगफली की फसल पैंसठ से 70 दिन के आसपास की होती है, तो टाबुली आती है, सुमिटोमो की टाबुली 40 एम एल। अब ये क्या है? यह एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। यह चाल को जो ग्रोथ है ना उसको लॉक करके, यानी जो कंद रहता है उसकी बढ़वार में, फ्लावर में काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाली है। तो सुमिटोमो की टाबली को आप पैंसठ सत्तर दिन में स्प्रे ना करके 50 दिन में भी स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस एक किलो, एक्सल की स्वाधीन जिसमें टेबुकोनाजोल और सल्फर का कॉम्बिनेशन है 400 ग्राम, 150 लीटर पानी घोल करके स्प्रे करें प्रति एकड़ की दर से। तो इस प्रकार स्प्रे शेड्यूल आपको चलाना चाहिए। इन तीन स्प्रे कॉम्बिनेशन यदि आप स्प्रे करते हैं तो रिजल्ट लाजवाब देखने के लिए मिलेंगे। खाद का शेड्यूल, हमारी मूंगफली की फसल पर जो फर्टिगेशन शेड्यूल है यह काफ़ी इम्पोर्टेंट है और सही समय पर सही खादों की पूर्ति करेंगे तो हमको रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा। हमारी मूंगफली की फसल पर आपको तो पता ही है कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की आवश्यकता तो पड़ती ही है, लेकिन तिलहनी और दलहनी फसलों पर सल्फर एक अलग रोल निभाती है। तो इसके लिए जो पहली खाद है 25 से 28 दिन की फसल होती है तो जिंक सल्फेट 5 किलोग्राम जो 33% वाली आती है, यूरिया उर्वरक खाद 35 किलोग्राम, और इसके साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर्स पाँच किलोग्राम, इन तीनों को प्रति एकड़ की दर से एक एकड़ में प्रयोग करना चाहिए, जड़ों से दो इंच दूर। सेकंड खाद 40 से 50 दिन की फसल होती है। Ammonium sulphate 15 kilo, ferrous sulphate 15 kilogram, urea उर्वरक खाद 40 किलोग्राम, इन तीनों को मिलाकर के प्रयोग करने से जो आपकी फसल है इसमें कैसा भी पीलापन हो एकदम कंट्रोल हो जाएगा, पीलापन की शिकायत नहीं रहेगी, ग्रीननेस अच्छी रहेगी और फुटाव की संख्या भी, ब्रांचेस की संख्या भी हमको काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलेंगी। इस प्रकार आपको mungfali ki kheti में खाद का प्रयोग करना चाहिए। लाइफ साइकिल की बात करें तो वैरायटी ज़्यादा डिपेंड करती है। ओवरऑल आप चार महीने यानी 120 दिन के आसपास का समय मान लीजिए। उत्पादन की बात करते हैं तो 15 से 16 क्विंटल तक पैदावार आप निकाल सकते हैं। अब आप यदि बेड विधि से, मेड़ विधि से यदि आप खेती करते हैं तो पैदावार और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। पैक्लोबुटाजोल जो हमने टाबली का नाम लिया ना, उसका स्प्रे ज़रूर कर लेना। इसके अलावा लागत की बात करें तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास लागत लगने वाली है। और यदि आप सीड्स को ख़रीदते हैं तो जो सीड्स है प्रति क्विंटल का मार्केट से छः से सात हज़ार रुपये के आसपास सीड्स पड़ने वाला है। तो इस प्रकार यदि आप mungfali ki kheti करते हैं तो पैदावार अच्छी निकाल पाएंगे। और यदि आप छोटी-छोटी आलू की तरह मेड़ बेड बनाकर के खेती करते हैं तो जो आपका कंद है, जो ट्यूबर है, उसका साइज और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो इस प्रकार हमारे किसान भाई mungfali ki kheti करके काफ़ी अच्छी कमाई कर सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।